दीपा वली से ठीक पहले धंतेरस का त्योहार मनाया जाता है। धंतेरस के दिन लोग सोने चांदी हीरे जवाहरात के साथ साथ बरतन और फरनीचर तथा नए वाहन इलेक्ट्रोने को करन जैसा सामान की भी खरीब करते हैं। परन्तु ऐसी माननेता है कि धंतेरस के दिन जाड़ू की खरीब की जाती है और लोग धंतेरस के दिन अपने घर नया जाड़ू खरीब कर लाते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि घर में नया जाडू लाने से पहले आपको कई ऐसी सावधानिया हैं जो बरतनी चाहिए क्योंकि अगर आपने ऐसा नहीं किया तो आपको इसका फल मिलने की बजाए आपको इसके नकारात्मक परिणाम झेलने पड़ सकते हैं जेतिशा चार ये पंडित प्रदीप आचार ये का कहना है कि जाडू में लक्षमी का वास होता है लेकिन धंतेरस के दिन अगर नया जाडू करिद कर लाया जाए तो पुराने जाडू को लेकर कई सारी सावधानियां बरतनी चाहिए क्योंकि अगर ऐसा नहीं किया गया तो ये नुक्सान दायको सकता है पुराने जाडू को अगर नया जाडू खरीद कर लाया जाए तो इससे पहले पुराने जाडू को अपनी नजरों के सामने से हटा देना चाहिए क्योंकि ऐसी माननता है कि दीपावली के दिन अगर पुराने जाडू पर नजर पढ़ जाए तो इसे अप शकुन समझा जाता है उन्होंने कहा कि कुछ लोग ऐसा भी करते हैं कि पुराने जाडू को हंटाने की बजाए उसे जला देते हैं जो सही नहीं है उन्होंने कहा कि किसी भी हाल में पुराने जाडू को जलाना नहीं चाहिए लोग चाहें तो इसे अपने घर के किसी कोने में चिपा कर उसे किसी कपड़े से ढख सकते हैं या घर के पीछे जमीन में उसे गाड सकते हैं इसके अलाबा दिवाली के अगली सुबह जब घर की महिलाएं दरिद्र को घर से बाहर निकालती हैं उस दोरान भी जाडू को घर से निकाल कर हंटाया जा सकता है परंतु जाडू पर दिपावली के दिन नजर नहीं पढ़नी चाहिए उन्होंने यह भी कहा कि जाडू में काल आने जाडू का क्या करना है कहीं असान नहों कि आप गलती कर बैठ हैं और आपको इसका नकारात्मक परिणाम जेल ना पड़ जाए लोकल एटीन के लिए जमुई से गुशन कर्षप की रिपोर्ट